आप सबको जानकारी है, एलजी साहब के पास मैं खुद डिप्टी मेयर, स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन और कुछ हमारे माननीय पार्षद गए थे पेंशन के विषय को लेकर, और तब एक फॉर्म जारी किया गया था और जो सबको बताया गया था कि हर पार्षद अपने अपने वार्ड में उन लोगों को चिन्हित करेगा जिनको पेंशन मिल रही थी और अब बंद हो गई है, और वो उस पेंशन के हकदार भी हैं। उसी प्रोसेस को आगे बढ़ाते हुए अब वार्डों में कैंप्स लग रहे हैं, जो कि वार्ड नंबर 43 में भी चल रहा है, वार्ड नंबर 16 में भी चल रहा है और बाकी वार्डों में भी चल रहे हैं। मैं आप सबसे ये निवेदन करूंगा, आप इन वार्डों में जाकर भी वहां लोगों के व्यूज़ लें कि कैसे उनके ऑन द स्पॉट वहां तहसीलदार भी बैठे हैं, नायब तहसीलदार भी बैठे हैं, साथ में फूड इंस्पेक्टर और सोशल वेलफेयर के अधिकारी भी एक ही टेबल पे बैठकर लोगों की समस्याओं का समाधान कर रहे हैं। और ये एलजी प्रशासन ही है जो काम ज़मीनी स्तर पर लोगों की समस्याओं का समाधान करने के लिए कर रहा है। और ये एक बहुत बड़ी राहत होगी हमारे जम्मू के लोगों के लिए, जिनकी पेंशन बंद हो गई थी, अब उनकी पेंशन का काम शुरू हो गया।
बता दीजिए, ये कैंप सिर्फ दो तीन वार्डों में रहेंगे कि पूरे पचहत्तर के पचहत्तर वार्डों में रहेंगे?
पचहत्तर के पचहत्तर वार्डों में रहेगा। जिन्होंने जिस टर्म में फॉर्म्स जमा कराए हैं यहाँ, वैसे वैसे ही कैंप्स वहां लगेंगे। फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, क्योंकि 16 नंबर वार्ड ने सबसे पहले फॉर्म जमा कराए थे। हमने एक ही दिन में पूरे वार्ड का सर्वे करते हुए डाटा कलेक्ट करके तीन रातें लगाकर ये काम हमने किया था। तो इसलिए 43 वार्ड में, 16 नंबर वार्ड में और 35 नंबर वार्ड में सर्वे का काम शुरू हुआ था और हमारा अभी भी चल रहा है।
मेयर साहब, जो आपने कार्ड निकाले हैं, जो आपने फार्म निकाले हैं, वो कह रहे हैं कि social department they don't own it, कह रहे हैं कि ये म्युनिसिपैलिटी का अपना डाटा फार्म है।
आप देखिए, आप आज खुद स्वयं वहां जाके देखें और आपको पूरे सवालों के उत्तर मिल जाएंगे।
What is the difference between the form and form?
वहां उन्हीं फॉर्मों पर जो हमने भरकर शीतल नंदा जी को दिए थे, जो कमिश्नर सेक्रेटरी हैं सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की, उन्हीं फॉर्म्स के ऊपर आज तहसीलदार, नायब तहसीलदार, फूड इंस्पेक्टर और सोशल वेलफेयर के अधिकारी काम कर रहे हैं। उस पे ही वो मार्क कर रहे हैं कि इसको पेंशन मिलेगा। आप वहां जाके स्वयं देखें, और इसलिए मैंने आपको बुलाया है और आपसे निवेदन है अभी मेरे साथ वहां चले।
टेक वन अब आपके WhatsApp पर। WhatsApp करिए हाय nine seven two eight two five three six six three पर।